हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Knowledge In Hindi. और आज हम जानेंगे अगर आपके पास भी है लैपटॉप और आपका मोबाइल, चाहे वह कोई सी भी कंपनी का हो, कोई सा भी मॉडल हो, कितना भी नया या पुराना हो, और आप अपने मोबाइल को अपने लैपटॉप में ब्लूटूथ के ज़रिए कनेक्ट करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आपका लैपटॉप और आपका मोबाइल ब्लूटूथ से कनेक्ट रहे एक साथ, तो कैसे करते हैं, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपना मोबाइल लेना है और यहाँ पे आपको अपने मोबाइल में सेटिंग्स ओपन करना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको मिलेगा ब्लूटूथ, तो ब्लूटूथ वाले ऑप्शन पे टच करें और यहाँ पे सबसे पहले अपना ब्लूटूथ चालू कर लीजिए। यहाँ पे ये हमारा बंद है जैसे अभी, तो आपको इसे चालू करना है और यहाँ पे आपको आपका जो डिवाइस नेम है वो दिखा देगा। तो हमारा है Redmi 5 यहाँ पे दिखा रहा है। आपको इसे याद रख लेना है, ये बेहद ही ज़रूरी है, कंप्यूटर में हमसे पूछेगा। फिर आपको अपना फ़ोन रख देना है, तो यहाँ पे अपना फ़ोन हम रख देते हैं। फ़ोन रखने के बाद यहाँ पर आपको अपने कंप्यूटर में आना है या लैपटॉप में आना है। तो यहाँ पे आप विंडो बटन प्रेस करें, फिर आपको लिखना है यहाँ पे सेटिंग्स, SETTINGS, settings लिखिए। और सेटिंग्स में आने के बाद आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा, आप इसको फुल स्क्रीन कर लीजिए। फिर आपके लैपटॉप में कुछ ऑप्शन आ जाएंगे जैसे कि system, device, phone, network, internet. तो यहाँ पे आपको डिवाइस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके पास ऐसा पेज आएगा, लगभग थोड़ा बहुत चेंज भी मिल सकता है। सबसे पहले आपको ब्लूटूथ ऑन करना है। यहाँ पे अगर आपका ये बंद है तो इसको चालू करिए। चालू करने के बाद थोड़ा सा इंतज़ार करिए 2 या 3 सेकंड का। फिर आपको ऊपर मिलेगा एक प्लस का आइकन और यहाँ पे लिखा होगा ऐड ब्लूटूथ और अदर डिवाइस, इस पर क्लिक करिए। सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करें, ब्लूटूथ, माइक, कीबोर्ड, पेन्स और audio and other kinds of Bluetooth device, इस पर क्लिक करें। थोड़ा सा वेट करें, फिर आपका जो मोबाइल है, मोबाइल का मॉडल नंबर जो मैंने आपको कहा था याद रखने के लिए, वो यहाँ पे दिखा देगा। आपको इस पर क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे आपका जो मोबाइल है उसके अंदर एक नोटिफिकेशन आएगा कुछ इस तरीके का। तो यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे टिक मार्क कर देना है, यानी अगर टिक मार्क नहीं है तो इस पर टिक मार्क करिए और पेयर वाले ऑप्शन पे टच करिए। फिर आपको अपने लैपटॉप में आना है और कनेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका जो मोबाइल है और लैपटॉप है वो आपस में कनेक्ट हो जाएगा ब्लूटूथ के ज़रिए। तो नीचे की तरफ आइए, यहाँ पर आपको मिलेगा आपका मोबाइल का मॉडल नंबर और यहाँ पे दिखा देगा कनेक्टेड। तो यहाँ पे ये बेहद ही आसान है, इससे आप कोई फ़ोटो वीडियो भी भेज सकते हो अपने मोबाइल में। जैसे कि यहाँ पे हम शाहरुख खान का ये वाला फ़ोटो भेजते हैं तो हम इस पर राइट क्लिक करते हैं।
सेंड टू वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, ब्लूटूथ डिवाइस पे क्लिक करते हैं, रेडमी पे जाते हैं और नेक्स्ट कर देते हैं। फिर हमारा जो मोबाइल है वो हमसे पूछेगा यस करने को, एक्सेप्ट करने को, कुछ इस तरीके का, तो एक्सेप्ट कर दीजिए। और यहाँ पे आपका जो फ़ोटो है या वीडियो जो आप भेज रहे हैं वो आपके कंप्यूटर Laptop से आपके मोबाइल में आ जाएगा। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर करिएगा।